नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता, जिसे एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे और बच्चे और बड़े कटोरी भर भर के इसे खाएँगे, क्योंकि टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता। तो देखिए, सबसे पहले इस टेस्टी और हेल्दी नाश्ते को बनाने के लिए मैंने 10 से 12 बादाम लिए थे, उसे रात भर पानी में भिगोकर छोड़ दिया था। और अब क्या करेंगे, इसके छिलके हटा लेंगे। देखिए, बादाम की तासीर ठंडी होती है और गर्मी में इसे खाना बहुत ही लाभदायक होता है। यहाँ पर इसके छिलके हटाकर आप इसे वॉश कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, मैंने सभी बादाम को अच्छे से छील लिया है। अगर आप बादाम भिगोना भूल गए हो तो आप क्या कर सकते हैं, गर्म पानी में 10 से 15 मिनट के लिए भिगोकर छोड़ दीजिएगा, छिलका बहुत ही आराम से निकल जाएगा। अब यहाँ पर बादाम मैंने छील लिए हैं और यहाँ देखिए मैंने 2 चम्मच खसखस लिए, जिसे पोपी सीड कहते हैं। और देखिए इसे भी रात भर भिगोकर छोड़ दिया था पानी में और देखिए अच्छे से भीग चुकी है, बढ़िया से मेल्ट हो रही है। तो खसखस भी बहुत ही गुणकारी होती है। अब यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें डालेंगे हमारी बादाम और ये जो हमने खसखस भिगो कर रखा है वो भी इस तरह से डाल देंगे। पानी सहित ही डालना है आपको, पानी को हटाना नहीं है। अब यहाँ पर आप इसे थोड़ा सा पानी या दूध डालकर इसे पीस सकते हैं। मैं पानी डालकर इसको पीस रही हूँ और बारीक इसका पेस्ट बना लेना है। आप चाहे थोड़ा दरदरा भी रख सकते हैं। तो यहाँ मैं पीस कर आप लोगों को दिखा देती हूँ। अब यहाँ देखिए मैंने इसे पीस लिया है, इसे उठाकर साइड में रखेंगे। अब यहाँ गैस पर मैंने एक कढ़ाई रखी है।
अब यहाँ मैंने गैस को ऑन कर दिया है और इस कढ़ाई में डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी। और घी हमारा गर्म हो चुका है तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ मखाने, जिसे फूल मखाना भी कहते हैं। देखिए तो एक कप लिया है, आप मानकर चलिए 25 ग्राम होंगे। तो अच्छे से इसे भूनना है घी में। घी में भूनने से इसकी नमी भी ख़त्म हो जाती है और टेस्ट भी इसका बढ़ जाता है। तो 2 से 3 मिनट के लिए इसे ज़रूर भूनिएगा और आप इसे चेक भी कर लीजिएगा। यहाँ देखिए इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है हमें और लगातार चलाते हुए इसे भून लीजिएगा। अब यहाँ देखिए इसे तोड़कर देखेंगे, अगर ये अच्छे से टूट रहे हैं तो इसका मतलब ये भून चुके हैं। तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ। ये देखिए बढ़िया से मैं तोड़ रही हूँ तो अच्छे से बिखर रहा है। देखिए तो ये भून चुके हैं। बस इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे तो फटाफट इसे निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने इसी कढ़ाई में 1.5 चम्मच देसी घी डाला है। देखिए घी बहुत ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि हम नाश्ता बना रहे हैं, नाश्ते में ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं होता है। तो यहाँ घी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें ले रही हूँ मैं 1/3 कप गेहूँ का दलिया, जो मार्केट में बहुत ही आराम से मिल जाता है। देखिए इस तरह से बारीक वाला आता है और सिंपल वाला दलिया जिसमें मसाला वगैरह नहीं होना चाहिए। तो इसमें डाल दीजिए और बढ़िया से इसे लगातार चलाते हुए भून लीजिए। तो भूनते समय गैस को स्लो रखिएगा और बढ़िया सा कलर आने दीजिए। इसमें खुशबू आने लगेगी और कलर भी इसका चेंज हो जाएगा। और ये दलिया बहुत ही हेल्दी होता है, गर्मी में इसे खाना बहुत ही हेल्दी माना जाता है।
अब यहाँ देखिए, इसका कलर चेंज हो चुका है, बढ़िया से हमारा दलिया भुन चुका है। तीन से चार मिनट ही लगेगी, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसे भुनने में। तो दलिया अच्छे से भुन चुका है, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। यहाँ पर मैं एक कप का माप बता रही हूँ, देखिए इस कप से मैं माप कर लेने वाली हूँ दूध। तो मैं यहाँ पर चार कप दूध लेने वाली हूँ, देखिए। तो चार कप मैंने दूध लिया है और दूध मैंने लो फैट वाला लिया है, मलाई वगैरह हटाकर ले लीजिएगा, क्योंकि हम नाश्ता बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होना चाहिए। अब क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और बढ़िया सा इसमें उबाल आने दीजिए और गैस को यहाँ पर मीडियम रखिएगा, बहुत ज़्यादा हाई मत रखिएगा। अब यहाँ देखिए इसमें अच्छा सा उबाल आ रहा है तो चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से इसे पकने देंगे। बीच बीच में आप इसे थोड़ा चलाते रहिएगा ताकि जो दलिया है नीचे जाकर बैठे ना और दूध भी नीचे जाकर चिपके ना। अगर ये दूध चिपक जाएगा या दलिया चिपकेगा तो खुशबू बेकार हो जाएगी और इसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। अब इसे फिर से चला देते हैं इस तरह से। तो यहाँ देखिए इसे चार से पाँच मिनट हो चुकी है पकते हुए। चार से पाँच मिनट बाद आपको जो हमने खसखस और जो बादाम पीस कर रखी थी वो पेस्ट इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें डाल दिया है और तीन से चार मैंने काजू लिए थे, उन्हें मोटा मोटा इस तरह से देखिए तोड़ा है और वो भी इसमें ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालिए वरना स्किप कर दीजिएगा, लेकिन जब आप इसे डालते हैं तो इनका जो क्रंच है ना मुँह में आते हैं, ये बहुत बढ़िया लगते हैं, तो ज़रूर डालिएगा। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए और पकाना है हमें और बीच बीच में इसे चलाते ज़रूर रहिएगा और गैस को मीडियम रखना है हमें। अब यहाँ देखिए बढ़िया से ये पक रहा है, मैं बार बार में इसे थोड़ा चला रही हूँ और जो साइड में मलाई आपको दिख रही है ना, इसे भी इसी में डाल दीजिएगा। ये देखिए इस तरह से बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। अब यहाँ देखिए किस तरह से दलिया हमारा फूलने भी लगा है, बढ़िया से फूल रहा है ये, अच्छे से पक रहा है यानी कि। तो यहाँ देखिए मुझे 10 से 12 मिनट हो चुकी है दलिए को पकाते हुए, तो अब इसे चेक करेंगे। तो इस तरह से लीजिए और दलिए को इस तरह से थोड़ा तोड़ कर देखिए। अब यहाँ देखिए मैं इसे मैश कर रही हूँ तो अच्छे से मैश हो रहा है, तो बढ़िया से ये पक चुका है, अच्छे से दलिया हमारा फूल कर पक गया है। देखिए किस तरह से मैश हो रहा है, जब मैं हाथ में इसे मैश कर रही हूँ तो, तो ये दलिया तैयार हो चुका है। लेकिन अभी इसमें डालेंगे मीठा। तो मीठा डालने के लिए मैंने एक तिहाई कप ही लिया है मिश्री का। यहाँ देखिए मैंने धागे वाली मिश्री का इस्तेमाल किया है। तो जितना आपने दलिया लिया था उतनी ही मिश्री आपको डालनी है इसमें। आप यहाँ पर चीनी भी डाल सकते हैं या फिर गुड़ वाला पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ मिश्री का इस्तेमाल कर रही हूँ। मिश्री टेस्टी भी होती है और हेल्दी भी होती है। मिश्री की तासीर ठंडी होती है, गर्मियों में हम इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। तो जब आप इसमें मिश्री डाल दें तो तीन से चार मिनट के लिए इसे पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे और गैस को मीडियम रखेंगे। यहाँ देखिए तीन से चार मिनट हो चुकी है और हमारा दलिया देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो दो से तीन मिनट के लिए इसे और पकने देती हूँ। टोटल हमें यहाँ पर पंद्रह से सोलह मिनट लगेगी इस दलिए को बनाने में। अब यहाँ पर देखिए अच्छे से बन चुका है। तो जो हमने मखाने भून कर रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब आप मखाने डालें तो इसे ज़्यादा नहीं पकाना है आपको, एक मिनट के लिए पकाना है, बस एक उबाल दिलाना है और गैस को ऑफ कर देना है। अब यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और एक बढ़िया सा इसमें उबाल दिला देती हूँ। यहाँ देखिए थोड़े से पिस्ता डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डाल लीजिएगा वरना स्किप कर दीजिएगा। अब यहाँ देखिए अच्छा सा मैंने उबाल दिला दिया है इसमें और गैस को मैंने ऑफ कर दिया है। तो चलिए मैंने चम्मच चेंज करी है आपको दिखाने के लिए और कितनी बढ़िया हमारी दलिए की खीर बनकर तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है देखिए, और मिनटों में बन जाता है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता इसे बनने में। आप इसे सुबह के टाइम बना रहे हैं तो आप फटाफट से इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया होता है, बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आएगा। यहाँ पर थोड़े से पिस्ता डाले हैं मैंने इस तरह से। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। दूसरे बर्तन में इसे निकाल लेती हूँ पहले मैं। और देखिए इसकी थिकनेस देख लीजिए, आपको ऐसी ही रखनी है, ज़्यादा गाढ़ी करेंगे तो क्या होगा, ठंडा होने के बाद थोड़ा सा थिक हो जाएगा। यहाँ देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, कितना टेस्टी दिख रहा है देखिए। और जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने लिए हैं सारे हेल्दी हैं, सबके सब हेल्दी हैं देखिए। अब यहाँ पर थोड़ी सी पिस्ता डाल देती हूँ सजाने के लिए, यानी कि गार्निशिंग के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। और आपको रेसिपियाँ कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।